ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मज़ा है जीने में, कि ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मज़ा है जीने में, और बड़े बड़े तूफान भी थम जाते हैं जब आग लगे हो सीने में। जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। सो फ्रेंड, मैं इस वीडियो के माध्यम से आज आप लोगों को क्लास टेन सोशल साइंस का सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, जो कि 2023 के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसीलिए वीडियो को एंड तक देखने की कोशिश कीजिएगा। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सामाजिक विज्ञान का। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न, ठीक है, जो कि आपके एग्जाम में दोस्तों डेफिनेटली देखने को मिलेगा। और मैं आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लीजिएगा, मैंने अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। और लास्ट में मैं कहना चाहूँगा कि वीडियो को एंड तक देखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वीडियो पे मैं आप लोगों को बहुत कुछ बताता रहता हूँ, ठीक है दोस्तों। अगर बात करें हम क्वेश्चन कहाँ कहाँ से लिए हैं, सो सबसे पहले आपके NCERT बुक से लिए हैं, ठीक है। दूसरी बात करें हम लोग मॉडल सेट की, ठीक है, मैं आपको बता दूं मॉडल सेट जो आपका आया हुआ है 2021 का, 2022 का और टू जीरो टू ट्वेंटी टू का, ठीक है, तो 2020 का, 2021 का, 2022 का जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, हर एक प्रश्न को मैं यहाँ पर बताऊंगा, जो कि आपका एसएसटी पे आता है, यानी कि सोशल साइंस पे जितना भी क्वेश्चन है मैं हर एक चीज़ को बताऊंगा। पहला जो आपका NCERT है और मॉडल सेट से क्वेश्चन बताऊंगा, साथ ही साथ गैस पेपर से भी क्वेश्चन बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा वायरल वायरल प्रश्न है, ठीक है। और आप लोग क्या करिए, हमारे साथ बैठ जाइए और हर एक क्वेश्चन को कॉपी पे नोट डाउन कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, यहाँ पर आप लोग पहला क्वेश्चन देख सकते हैं कि पहला क्वेश्चन आप लोगों से क्या पूछा गया है। सो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आप लोगों का इको से पूछा गया है, यानी कि इकोनॉमिक्स से पूछा गया है। क्या है कि भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि भारत का जो राष्ट्रीय आय है इसमें सर्वाधिक योगदान जो है किस क्षेत्र के में होता है, ठीक है। तो सबसे अधिक योगदान की बात करें वो तृतीय क्षेत्र में है, ठीक है। और आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे कि तृतीय क्षेत्र किसे कहते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर दो नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं क्या है। तो दो नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है कि भारत की आर्थिक व्यवस्था है, जो आपका भारत की आर्थिक व्यवस्था है वो किस प्रकार से है। तो दोस्तों ये आपका मिश्रित, हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था है वो क्या है, मिश्रित अर्थव्यवस्था है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद दोस्तों जो आपका भूगोल का प्रश्न है, देख लीजिए क्या है। यहाँ पर पूछा गया है नवीकरणीय योग्य संसाधन है, मतलब नवीकरणीय संसाधन क्या होता है सबसे पहले इसे जान लीजिए। नवीकरणीय संसाधन का मतलब होता है जो कभी नहीं समाप्त होता है, ठीक है, जो दोनों जो क्या होता है समाप्त नहीं होता है, ठीक है। एक बार हम लोग प्रयोग करने के बाद उसे हम लोग दोबारा पा सकते हैं, ठीक है। तो इसका आपको उदाहरण बताना है। तो पहला हम लोग उदाहरण अगर ऑप्शन में देखने को मिले पवन ऊर्जा, तो इस पर टिक कीजिएगा। वन देखने को मिले वन को मारिएगा टिक, ठीक है।
जल हो गया, ठीक है, इस प्रकार से बहुत सारा है, ठीक है, ये तीनों ही नहीं बहुत सारा होता है, ठीक है। सो अगर आपको नवीकरणीय संसाधन समझ में आ गया तो आप लोग उदाहरण खुद ब खुद लिख सकते हैं। तो नवीकरणीय संसाधन मतलब जो होता है, मान लो यहाँ पर कुछ है, ठीक है, इसको हम लोग प्रयोग करने के बाद दोबारा इसमें पा सकते हैं, ठीक है, तो यही क्या होता है आपका नवीकरणीय संसाधन। क्लियर है। अगर बात करें हम लोग अनवीकरणीय संसाधन की, तो इसे हम लोग एक बार प्रयोग करने के बाद दोबारा नहीं पा सकते। क्लियर है। उसके बाद दोस्तों आप लोग देख सकते हैं चार नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि उत्पत्ति के आधार पर संसाधन का प्रकार है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर बताना है कि उत्पत्ति के आधार पर संसाधन कितने प्रकार का होता है। सो दोस्तों उत्पत्ति के आधार पर संसाधन दो प्रकार का होता है। पहला आपका क्या होता है मैं बताता चलूँ तो पहला होता है आपका जैव संसाधन और दूसरा आपका होता है अजैव संसाधन, ठीक है, दोनों चीज को याद कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका पाँच नंबर हिस्ट्री से पूछा गया क्या है कि बिस्मार्क जर्मनी का प्रथम चांसलर कब बना, जो कि बहुत ही मोस्ट एंड V.V.I प्रश्न है दोस्तों। इससे आप लोग कॉपी पे जरूर से जरूर नोट डाउन कीजिएगा और इस प्रश्न को आप लोग एकदम आप लोग क्या करिए याद कर लीजिए। क्या है क्वेश्चन देख सकते हैं कि बिस्मार्क जो है जर्मनी का प्रथम चांसलर कब बना था, तो ये बना था अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में, जिसे आपको क्या करना है याद रख लेना है। उसके बाद बात करें हम लोग छठा नंबर प्रश्न है कि जो यहाँ पर पूछा गया है यंग इटली की स्थापना किसने की, तो दोस्तों यंग इटली की जो स्थापना है वो आपका मैसनी ने किया था, यूसेफ मैसनी जो होता है, ठीक है, उन्होंने किया था, आप लोग याद रख लीजिएगा कि दोस्तों इन्होंने दो संगठन बनाया था, पहला है आपका यंग इटली, ठीक है, तो उस प्रकार से इन्होंने दो संगठन जो है बनाया था, ठीक है। उस प्रकार से आगे बात करें, ठीक है, उसके प्रकार से हम अगर हम लोग सात नंबर की क्वेश्चन की बात करें तो क्या पूछा गया देख सकते हैं। यहाँ पर पूछा गया है कि भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुआ था, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका हिस्ट्री से पूछा गया है, ठीक है। सो याद कर लीजिए, देखिए क्या है कि जब आप लोग का भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था तो ये ये जो हुआ था कब हुआ था, तो ये 1942 ईस्वी में हुआ था, ठीक है, इस ईस्वी में जो है ये हुआ था, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आठ नंबर प्रश्न जो कि आप लोग नाइन्थ से पढ़ते आ रहे हैं, क्या है यहाँ पर लिब्रे क्या होता था, ठीक है, तो लिब्रे क्या था, तो लिब्रे जो है फ्रांस का मुद्रा था। आप लोग फ्रांसीसी क्रांति में अच्छे तरीके से पढ़ लिए होंगे कि लिब्रे क्या है, फ्रांसीसी मुद्रा है, जो कि क्लास टेंथ के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आगे बात करें जो कि बहुत ही आसान है, एक छोटा सा बच्चा भी इस क्वेश्चन का आंसर बता देगा, क्या है कि मतदान के अधिकार को क्या कहते हैं। दोस्तों मतदान के जो अधिकार होता है, ठीक है, आप जो मत देते हैं, जो ये जो आपका अधिकार होता है, ठीक है, तो ये अधिकार क्या कहलाता है, ये अधिकार आपका मताधिकार कहलाता है, जिसे आपको याद रखना है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर पूछा गया है दस नंबर में, जो कि आपका इको से पूछा गया है, और इको दोस्तों बहुत सारे विद्यार्थी तो पढ़ता ही नहीं है और यहाँ पर गलत क्वेश्चन को टिक करके आ जाता है, ठीक है। सो देख लीजिए इको को अच्छे तरीके से ध्यान देकर पढ़ना है दोस्तों।
देख लीजिए क्या है दस नंबर प्रश्न जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या है कि सकल घरेलू उत्पाद है, मतलब जीडीपी की बात हो रहा है, ठीक है, जीडीपी की बात यहाँ पर हो रहा है। तो जीडीपी उत्पाद मतलब आप लोगों को यहाँ पर सकल घरेलू उत्पाद के बारे में बताना है। तो ये क्या है, तीनों क्षेत्रों को उत्पाद के कुल योगफल को ही हम लोग क्या बोलते हैं, जीडीपी बोलते हैं, यानी कि सकल घरेलू उत्पाद बोलते हैं। उसके बाद दोस्तों ग्यारह नंबर प्रश्न जो पूछा गया है वो आपका किससे पूछा गया, भूगोल से। क्या है कि किस राज्य में काली मृदा पाया जाता है। सो फ्रेंड काली मृदा की बात करें तो ये गुजरात में पाया जाता है और बाकी और भी जो है पाया जाता है। आपको यहाँ पर क्या बताना है, यहाँ पर अगर ऑप्शन में एक गो रहे गुजरात तो गुजरात पर जो है आपको टिक करके आना है, ठीक है। सो याद कर लीजिएगा, काली मृदा की बात करें तो ये हो जाएगा गुजरात। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद दोस्तों बारह नंबर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर पूछा गया है कि कौन प्राथमिक क्या है, कौन प्राथमिक क्षेत्र के कार्य में संलग्न है। सो प्राथमिक जो क्षेत्र होता है इसमें बेसिकली दोस्तों जनरली बात करें तो इसमें कृषक ही आते हैं। क्लियर है, प्राथमिक क्षेत्र में आपका कृषि ही आता है, ठीक है। इसमें जो है कार्यरत क्या है, कृषक है, ठीक है। उसके बाद आगे बात करते हैं। सो तेरह नंबर यहाँ पर पूछा गया आप लोगों से कि भारत की राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत क्या है। तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय आय की अगर बात करें तो इसका जो प्राथमिक जो आपका प्रमुख स्रोत है वो क्या है, सेवा क्षेत्र है, ठीक है, याद आ गया। उसके बाद आगे बात करते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन की जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देख लीजिए क्वेश्चन क्या है, ठीक है, क्वेश्चन को पढ़िएगा। सो फ्रांस का क्रांति जो है कब हुआ था बताना है। तो दोस्तों फ्रांस का जो क्रांति हुआ था ये चौदह चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था। तो ये आप लोग नाइन्थ से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, इसमें तो कोई गलती होना ही नहीं चाहिए, ठीक है। उसके बाद पंद्रह नंबर प्रश्न जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्या है, बंगाल का विभाजन कब हुआ था। सो यहाँ पर आप लोगों को पता होगा कि बंगाल का जो विभाजन है वो कब हुआ था, तो 1905 ईस्वी में हुआ था, जिसे आपको याद करना है। ये जो प्रश्न है आपका इतिहास का प्रश्न है, ठीक, इतिहास का प्रश्न है। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये दोस्तों इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी हेल्प हुआ है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, और इस सब्जेक्ट के बाद आपको किस सब्जेक्ट का सॉल्यूशन चाहिए ये आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। और इसका पीडीएफ दोस्तों मैं आप लोगों को Telegram channel पर प्रोवाइड करा दूंगा, इसीलिए दोस्तों पीडीएफ पाने के लिए हमारे Telegram channel को जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए, ताकि छोटे बड़े जो भी आपका पीडीएफ नोट्स होता है वो मैं आप लोगों को हमारे Telegram channel में प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूं। तो चलिए आप लोगों से फिर से ऐसे ही एक नए Video पे मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों को thank you, जय हिंद।